एक आदमी जो येमिन में एक पेट्रोल पंपे काम किया करता था उसने एक दिन नोटिस किया कि येमिन के कोईंस असल में चांदी के बने हैं तो उस आदमी ने चाला की से लोगों को येमेन कोईंस के बदले कुछ प्रोडक्स दिये और देखते ही देखते उसके पास इन कोईंस का धेर जमा हो गया और बाद में उसने इन कोईंस को पिगला कर गुल्ड मर्चंट्स को बेचना शुरू कर दिया और जब तक येमेन की गवर्मेंट को पता चलता तब तक वो आदमी लाखो रोबै कमा चुका था और उस आदमी का नाम था दिरोबै अमबानी जी